ख्वाब हमारा भी था कि भारतिय टीम ICC World Test Championship की पहली चैंपियन वने लेकिन इस्वर और विराट कोली की किस्मत दोनों को यह मंजूर नहीं था टास हारने से लेकर ICC टूर्नामेंट के बड़े मैच हारने के लिए मसहूर हो चुके विराट कोली का किस्मत तो पहले से ही खराब माना जाता है लेकिन भारतिये फैंस की माने तो इस मैच में विराट कोली अपनी किस्मस से कहीं जादे खराब कप्तानी और बल्लेवाजी के वज़ा से हारे न्यूजिलेंड के कप्तान केल विलियमसन बतोर कप्तान पहले से ही हिट माने जाते है लिहाजा सिक्के ने भी उनका साथ दिया और सिक्के का फैसला आते ही टीम इंडिया को बल्लेवाजी के लिए बुलाया गया पिछ पर हरी घासो और भरती बल्लेवाजों को बल्लेवाजी करने में दिक्कत ना आये भला ये कहा मुंकित था लिहाजा इस पिछ पर पहले से ही बैटिंग मुस्किल लग रही थी और भारती बल्लेवाजों को इसका खमियाजा भुगतना पड़ा तो थोड़ी बहुत जान पहचान के लिए मेरा नाम आदित्य पांडे है और आप यूपी फर्ष्ट का खास कारिकम स्पोर्ट फर्ष्ट देखा है विराट की सेना पहली पारी में महल 277 रन बनाएं यही से कीवी टीम ने अपने जीत की स्क्रिप्ट तयार कर दी पहली और दूसरी दोनों पारियों में टीम इंडिया के बल्लेवाजों ने कीवी बॉलर्स के आगे घुट्टे टेक की है कोई भी इंडियन बैट्समेन हाफ सेंचुरी भी नहीं लगा पाए ऐसे हालाद में जीत की उम्मीद करना भी बेमानी था पहली बारी में न्यूजिलेंड ने 249 रन बना है जिसके आधार पर उसे 32 रन की लीड मिली भले ही यह आकड़ा दिखने में छोटा लग रहा हो लेकिन लोई स्कोरिंग मैच में इसकी एहमियत काफी बढ़ जाती है कीवी टीम को इस बढ़त का फायदा हुआ उन्हें जीत के लिए महज 149 रन का टार्गेड मिला जिसे उन्होंने महज 2 विकेट खोकर पूरा कर लिए इस माहम काबले में हर भारतिय बालर जीत के लिए जद्दो जहत करता दिखा लेकिन जस्पृत बुमरा का नकाम होना टीम इंडिया को और नुकसान पहुचा गया पहली पारी में बुमरा की जोली खाली रही तो वहीं दूसरी पारी में भी इनका जादू जरा भी नहीं चला इस तरह वो मैच में विकेट से महरूम रह गया भारतिये ने महर्ज गेंदबाजी में ही गलतिया नहीं की बलकि इनकी फिल्लिंग तो और निराज जरक थी नुजिलेंड की दूसरी पारी की दोरान चेत्यस्वर पुजारा की मिस फिल्लिंग भारत को भारी पड़ गई दरसल इस मैच के एक बहद अहम वक्त पर पुजारा ने टेलर का कैश्ट अपका दिया जिसके बाद ये टीम इंडिया की हार का एक बहुत बड़ा वजह बन गया एक तिस्वे ओभर के दोरान जस्वीरित पुम्रा की एक गेंद को टेलर ने रोकने की कोशिस की और किनारा लग कर सीधे पुजारा के पास गई लेकिन पुजारा के हाथ से गेंद छिटक गई और टेलर आउट होने से बच गए उस वक्त न्यूजिलेंड का स्कोर्च और 80 रन पर दो विकेट था विराट कोली ने भले ही टीम इंडिया को ICC World Test Championship के फाइनल में पहुचाया लेकिन अहम मुकामले में उनकी नाकामी फिर दुनिया के सामने आ गई वो कीवी टीम के खिलास 80 रन निती बनाने में नाकाम रहे और उनकी कप्तानी में भारत का ICC टॉफी जितने का ख्वाब महज ख्वाबी रागया